हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ sabudana kheer, थोड़ा डिफरेंट पर बहुत ज़्यादा टेस्टी। इसके लिए मैंने लिया है साबूदाना, गुड़, सूखा नारियल, घी, केसर। ड्राई फ्रूट आप चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हो। ये है चिरौंजी, बादाम, काजू, किशमिश, पिस्ता, इलायची और दूध। सबसे पहले मैं साबूदाने को अच्छे से दो तीन बार धो लूँगी। धो के इसे मैं दो घंटे भीगने के लिए रख दूँगी। ये साबूदाना या आप प्रसाद के लिए भी यूज़ कर सकते हो, व्रत में भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही बढ़िया है। इसके लिए सबसे पहले मैंने रखा एक पैन। पैन रख के उसमें मैंने डाला है दूध। ये एक लीटर दूध है, ये पहले से बॉईल करके ठंडा किया हुआ दूध है और ये गाय का दूध है। आप चाहो तो पैकेट का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैंने इसमें से थोड़ा सा दूध निकाल के इसमें डाला है केसर। केसर हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। मैंने इसमें केसर डाल के भीगने रख दिया। दूध भी काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गया। अब मैं गुड़ को दरदरा कूट ली हूँ। कूट के अब मैं इसे मेल्ट होने के लिए रख दूँगी। हमें चाशनी नहीं बनाना है, जस्ट उसे मेल्ट करना है। अब मैंने गैस पे रख दिया है। दूध भी काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गया है, साबूदाना भी काफ़ी अच्छे से भीग चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ साबूदाना। साबूदाना हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, अदरवाइज़ हमारा खीर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। मैंने स्पून से दो स्पून भर के साबूदाना डाल दिया भीगा हुआ। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करके अब मैं इसे पकने के लिए रख दे रही हूँ, तब तक जब तक कि हमारा साबूदाना पक ना जाए। साबूदाना बहुत जल्दी पक जाता है। गुड़ भी मेल्ट हो गया। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और साबूदाना भी ऑलमोस्ट पक चुका है। अब मैं ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करूँगी। उसके लिए मैंने रखा है एक पैन। पैन में डाला है घी। घी डाल के अब मैं इसमें बारी बारी से सारे ड्राई फ्रूट्स डाल के इनको फ्राई करूँगी। सबसे पहले मैंने डाला है काजू, फिर उसके बाद मैंने इसमें डाला है बारीक कटा बादाम, फिर मैं डालूँगी किशमिश और सूखा नारियल। डाल के मैं इनको अच्छे से फ्राई करके निकाल लूँगी। ऐसे डालने से टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। आप चाहो तो बिना फ्राई किए भी डाल सकते हो। ड्राई फ्रूट ऑलमोस्ट फ्राई हो गए हैं। अब मैं खीर में डाल रही हूँ केसर वाला दूध। डालते साथ आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आया है। खीर में गुड़ की जगह शक्कर इस्तेमाल करना चाहते हो तो इस स्टेज पे यहाँ पे आप शक्कर डाल सकते हो, आधी कटोरी या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मैंने इसे मिक्स कर दिया। मिक्स करके इसमें मैं डाल रही हूँ चिरौंजी। डाल के थोड़ा सा और मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब मैं इसमें बाकी के ड्राई फ्रूट डालूंगी जिसे हमने फ्राई करके रख लिया है। डाल के अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई इलायची। हमारा खीर बन गया है। अब मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ करके इसमें मैं गुड़ वाला सिरप डालूंगी। हमें गैस का फ्लेम ऑफ करके ही गुड़ डालना चाहिए, अदरवाइज़ दूध फट जाएगा, क्योंकि कुछ कुछ गुड़ में नमक मिला हुआ रहता है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। गुड़ को मैं छान के डाल रही हूँ क्योंकि गुड़ में इम्प्योरिटी कचरा रहता है, छानने से वो निकल जाएगा। अब मैंने इसे डाल लिया है। डाल के मैं मिक्स कर रही हूँ। मिक्स आप देख सकते हैं गुड़ डालते साथ कलर काफ़ी चेंज हो गया। अब हमारा खीर भी बन के रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी है।
जनरली हम लोग साबूदाना खीर शक्कर के साथ बनाते हैं, बट आप एक बार इसे गुड़ के साथ बना के देखिए। हेल्दी तो है ही, ये बहुत टेस्टी भी है और बहुत जल्दी भी बनता है। खीर अभी बन के रेडी है, आप देख सकते हैं पहले थोड़ा सा पतला था, अभी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया ठंडा होने के बाद। ये खीर बनाते समय हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। एक साथ हमें साबूदाना पूरा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, क्योंकि साबूदाना बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। अब खीर बन गया है, मैं इसे गार्निश कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स के साथ। आप भी ये tasty yummy healthy sabudana kheer बनाइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.